हमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अलाइंस पोचिंग के इस यूट्यूब चैनल पर जिसमें हम अभी फोकस कर रहे हैं जो आने वाली और नए है चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ऐसे ही कई सारे इंफोमेटिव वीडियो आपको यहीं पर मिलते रहेंगे मैं हो उमाकान पुरोहिद आईए देखते हैं क्या है most important वो टॉपिक्स जो की स्पोर्ट से हुए हैं पिछले एक साल के अंदर अंदर ऐस से कई सारे और भी इंफोमेटिव वीडियो और डेली करेंट अफेट्स आपको मिलेंगे मेरे यूट्यूब चैनल उमाकान पुरोहिद पर इससे रिलेटेड और भी करेंट अफेट्स के टॉपिक्स वन लाइनर्स और क्वेस्टन्स सभी मिलेंगे आपको मेरे टेलिग्रा सवाल आने हाई प्रोबेबल चांसेज बनते हैं सबसे पहले हम यहां पर टॉपिक वाई चलते चलेंगे हमारे देश के अंदर बहुत बड़ा इवेंट हुआ 36 राश्ट्रिय खेल यह हुए हैं गुजरात के अंदर और सबसे बड़ी बात देखिए यहां पर यह कहां पर क स्पोर्ट्स हुए हैं एंथम क्या थी इसकी एक भारत श्रेष्ट भारत 37 राश्ट्य खेल की एंथम थी तो इससे भी सवाल आ सकता है कि एंथम क्या थी इसके बाद में किसके द्वारा गया गया उत्विंदर सिंग जिन्होंने वो चक्डे इंडिया वाला गाना गया च्छी ऑफ यूनिटी भी गुजरात के के वाडिया के अंदर है वैसे इसे से कनेक्ट करते हुए ही यहाँ पर लिखा गया है इसे शावज कहा जाता है और यही इसका सुभांकर है तॉप थ्री रैंक्स यहां पर रही है पहले नंबर पर रहे हैं सर्विसेज दूसरे इसके बाद में भारत में एक और बड़ा इवेंट हुआ यह ऐसे इवेंट मैंने आज आपके लिए चांटे हैं जिनसे हाई प्रोबेबल चांसे मनते हैं बड़ा इवेंट हुआ है के अंदर समिट भी करवाने वाला है के लगा 43 एडिशन इससे पहले हुआ था जॉट जी आके बटू मी के अंदर और 45 अगला होगा दो जाट 24 के अंदर बुड़ा पेश्ट अंग्री के अंदर इसका ओफिशल मैस्पॉट सुभांकर जो है इसका नाम है थंबी दहोट्समैन तो यह चैस अलंपियाड अब इसके अंदर और क्या डीटेल से आए देखते हैं भारत की पर्फोर्मेंस कुछ इस प्रकार से रही कि भारत की जो बी टीम थी इन्हों नहीं आपर ब्रॉंज के अंदर इंडिया की जो बी टीम थी इसके अंदर थे प्रागनंदा गुकेश निहाल रॉनत अधीबन भासकरन और ओनली इंडियन टू विन टू उलंपियाड मैडल है यह अब हो सकता है कि ऐसे सवाल नहीं आए कि कौन सी टीम ने जीता अगर पूच लेता है कि अधीबन भासकरन कौन से खेल से समंदित है इन्हों ने ही चैस के अंदर मैडल जीता है इंडिया एक ही जो वुमन्स टीम थी यह तीसरे इस्थान पर रहे और इन्हों ने भी ब्रॉंज मैडल जीता इसके बाद में इंडिया की जो ए टीम थी जिसके अंदर कोनेरू हमपी थरीका र इंक्लूडिंग टू गोल्ड बन सिल्वर और चार ब्रॉंज मैडल एक वाट से इस लाइड को पढ़िए यह जो प्लेट से इनके नाम याद रखना जरूरी है क्योंकि ऐसे आ सकता है यह खिलाडी कौन से खेल से सम्मंदित है कि के छिए कि है गुखेश और निहाल सरीं जो इननों ने जीता है गोल्ड मैडल अर्जुन इरागाई सी जो है इननों जीता है सिल्वर मैडल और प्रगनान्दा और आर वैसाली तानिया सचदेव देव्या देशमुक इनों ने जीते हैं ब्रॉंज मैडल कितने हुए इसने देखा था सांट मैडल जीते हैं भारत ने इसके अंदर अब ये जो सांट नाम है ये हो गए महत्वपूर्ण ये सारे चेस्ट से सम्मंदित प्लेयर्स है और इसके बाद ने भारत में एक और बड़ा इवेंट हुआ खेलो इंडिया यूथ गेप्स कहां पर करवाए गए इस्वार्ट मध्यप्रदेश में 2022 वाले फूर्थ एडिशन 2021 वाला पंचकुला हर्याना के अंदर थर्ड एडिशन गुवाहाटी आसाम के अंदर सेकिंड एडिशन 2019 का पूने महराष्ट के अंदर और फर्स्ट एडिशन था 2018 नई दिल्ली के अंदर के बाद में खेलो इंडिया के अंदर कई सारे होते हैं इसमें आया खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम इसके अंदर पहला एडिशन जो है कि अंदर एक मास नेस्टिंग होती है मैंने बताया था ओलिव रिड्ले सी टर्टल्स जहिर माथा बीच यह एक्जाम प्रेसर दिख रहा है इस एक्जाम प्रेसर को मत लो इंडिशन 2021 का बेंग लूरू करना टका के अंदर हुआ खेलो इंडिया विंटर गेम्स भी और यहां पर हमारा जीवन हो चुका है आसान क्यूंकि विंटर गेम्स कहां पर होंगे जहां पर होगी बरफ बरफ कहां पर है सबसे ज़्यादा सारे इवेंट जो है तीनों साल के ही गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर के अंदर हुए के बाद में खेलो इंडिया आइस होकी टूनामेंट भी करवाए गया जो की हुआ चिक्तन कार्गिल लदाक तो यह भी तो जे एंड के और लदाक वाला रिजन ही है आइस होकी बरफ के ऊपर होकी खिलवाएंगे बरफ चाहिए उसके लिए नैचुरली यह भी यही पर फर्स्ट खेलो इंडिया जांसकर विंटर स्पोर्ट फेस्टिवल दो जार एक्केस भी कार्गिल लदाक के अंदर हुआ यह जांसकर नाम से एक माउंटेन रेंज भी है तो भारत का मस्तक भारत का जो गौरव है यहां पर लदाक जांसकर रेंज आती है और उसी एरिया के अंदर यह करवाए गया इसलिए कहा गया है फर्स्ट खेलो इंडिया जांसकर विंटर स्पोर्ट फेस्टिवल कि यह इधर से कौन-कौन सी नदिया निकलती है एक ट्रीटी में बताई थी आई डब्लू टी 1960 में हुई थी इंड़स वाटर ट्रीटी भारत और पाकिस्तान के बीच में इसके अंदर छे नदिया है भारत के पास में कौन सी और पाकिस्तान के पास में कौन सी है एक तो यह हो गई पाकिस्तान के पास में दूसरी एक और आवी यह तीन भारत के पास में तैसे कनेक्ट करो भूलो मैं इसके बाद में Grand Prix 2022 फॉर्मूला वन जो रेस होती है ऐसे तेज से जो गाड़ी चलती है वो होती है फॉर्मूला वन रेस इसके अंदर Grand Prix जितनी भी है सारी कुछ मैंने आपके लिए यहां पर इसमें डाल दिये अब यहां पर देखिए पहली हुई साओधी अरेबियन Grand Prix 2022 मैक परेवन फैनिश ग्राइजान KEPAn कैनेडेन Grand Prix 2022 मैकिश यह पर लिए मिस्ट के अंदर कि क्टे अगे निकलिल लेंगे अब और भी ग्रेंट्स यह हुई है इसके अंदर जैपनीज ग्रेंट प्रिक्स 2022 इसमें भी मैक्स वैस्टेपर फिर आई ऑस्ट्रेलियन ग्रेंट्स इसके अंदर धोड़ा बदला हुआ चार्ल्स लेक्रेक ने जिता फरारी टीम से खेलते हैं मॉनेको देश से बहरीन ग्रे में कौन सा बड़ा देश पड़ता है कि कौन से कॉंटिनेंट के अंदर है मेक्सिको कि कौन से माधवीब के अंदर ऑप्शन देदू नौर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका अफ्रीका एशिया कि एशिया कि एशिया कि एशिया कि पंजाभी गाने सुनते हो कि इसके अंदर कई वार आजकल मेक्सिको आता है नौर्थ अमेरिका के अंदर है तो यूए से है इसके जस्ट नीचे का जो है वो मेक्सिको इला कही है पाबलो एशिको बाहर आजकल कही गानों के अंदर वो बोलते हैं वो मेक्सिको से ही है ट्रग लॉड और अब देखो ब्रिटिस ग्रेन प्रीक्स लों 1022 कार्लो सैंज शिंगपोर ग्रांड प्रेक्स सर्जियो पेरेज उएस ग्रांड प्रेक्स मैक्स वेर स्टेपन तो इसके अंदर देखो तीन ही नाम बार बार आ रहे है सबसे ज्यादा नाम आया इसका इसके बाद में दो जगह पर है इसका तीनी नाम है कि बाद में हुए Commonwealth Games भारत को करवाया काफी गौरवान विद इस वार हमारे खिलाडियों ने पोस्ट सिटी कौन सी है फर्मिंगम इंग्लेंड पोटो क्या है गेम्स फोर एवरिवन ये डिरेक्ट डिरेक्ट किया गया है नाम है पैरी दबुल हां कि बाद में भारत की क्या पोजिशन रही मैडल टैली के अंदर तो चौथा इस्थान राह भारत का भारत नहीं यहां पर जीते 22 गोल्ड, 16 सिल्वर और 20 ब्रॉंज सब कुछ डाल दिया है मैंने में में फोकस रखेंगे इसके उपर और इसके बाद में जो जो निउस के अंदर थे कि यह पहली बार हुआ है वो सब कुछ मिलेगा आपको तौप कंट्री किसने मैडल टैली में टौप किया तो है ऑस्ट् सिल्वर और 54 ब्रॉंज मेंडल्स यहां पर मिले हैं एक वारिक्स को पड़ो अब देखो पार्टिसिपेटिंग नेशन्स कि इतने में अब देखो पार्टिसिपेटिंग नेशन्स थे तेवन्टी टू कंट्री ने कॉमन वेल्थ गेम्स के अंदर पार्टिसिपेटि किया कॉमन वेल्थ जो संगठन है के अंदर कितने सदस्ये अब ही मैंने जब अपन ने क्लासेज किये इसके अंदर बताया था इसकी एक बड़ी मीटिंग हुई है और वो पहली बार इस देश में हुई है जो उसका सदस्य राष्टे नहीं है कि गली शहर है रवांडा के अंदर वहां पर चोगम हुई थी कॉमन वेल्थ तो कंट्रीज है इनकी सबसे बड़ी जो बॉड़ी होती है इसकी मीटिंग अब देखिए पार्टिसिपेटिंग नेशन्स कितने थे तो 72 ओपनिंग सेरेमनी 28 जुलाई को हुई क्लोजिंग सेरेमनी 8 अगस्त गोई भारत की तरफ से जो ओपनिंग सेरेमनी थी इसके अंदर ध्वजवाह कौन थे पीवी सिंदू और इंडियन होकी मैंस टीम के केप्टर मिश्टर मनप्रीज सिंग के बाद में क्लोजिंग सेरेमनी के अंदर फ्लैग बेर कौन मिश्टर सरत कमल और निखत जरीन ये किस खेल से समन्दित है निखत जरीन सरत कमल टेबल टैनिस और इस वार कौन सा आवार देंगे ज्यान चंद खेल रतना आवार्ड और सिग्निफिकेंड बात इसलिए है कि इस वार अकेले को ही दिया जा रहा है पिछली बार इतने सारे लोगों को दिया गया था और ऑफिशल स्टेटमेंट है इसके अंदर भी का है और इन्होंने खुद ने भी ट्वीट किया इसके अंदर का यह मेरे लिए गर्व की बात है कि मुझे अकेले को दिया जा रहा है इस वार मैं इसके बाद में देखो संकेत सरगर जो है इनको पहला इन्होंने पहला भारत का मेडल जीता सिलवर मेडल था ये 55 KG के अंदर वेट लिफ्टिंग इवेंट के अंदर किस केल से समंबnn देट ynूप वेट लिफ्टिंग से किस कैटेगरी के अंदर जीता 55 kg कौन से गेम के अंदर वेट लिफ्टिंग के अंदर जीता है कौन सा मैडल है इन्हों ने यहाँ पर पहली भार्टिय बनी टू विन अगोल्ड एट वेट लिफ्टिंग के अंदर यहाँ और पहली वार ऐसा हुआ है कौमन वेल्ट गेम्स के अंदर के अल्डोज पॉल ने जीता है गोल्ड मैडल फोर इंडिया इन ट्रिपल जम्प और जब यह पहली वार हुआ है तो यह हो गया इंपोटेंट तो यह आज मैंने वो वो इन्फोमेशन ने डाली है जिससे डारेक डारेक बनने के चांस से महिला फर्स्ट एवर कॉमन वेल्ट गोल्ड मैडल जीता लॉन बॉल्स के अंदर के बाद में टी ट्वंटी क्रिकेट जो है महिलाओं का यह भी पहली वार्ट सामिल किया गया था इस कॉमन वेल्ट गेम्स के अंदर कौन है भारत की महिला क्रिकेट टीम की कप्तान अब देखो यह है मैडल टैली औस्टेलिया रहा नंबर वन पर 67 गोल्ड 57 सिल्वर 54 ब्रॉंज टोटल 178 इसके बाद इंगलेंड तीसरे नंबर पर कैनेडा चौते नंबर पर हमारा प्यारा भारत 25 गोल्ड 16 सिल्वर 23 ब्रॉंज टोटल 61 हमसे 6 मैडल ज्यादा तो इनके ट पॉटल गोल्ड मैडल चल रहे हैं और वैसे यह भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन यहां पर था एक्साफ एक्स क्या यहां पर तो देखिए पहला कॉमनवेल्थ गेम है जो की हमिल्टन कैनेडा के अंदर आयोजित करवाया गया था 1930 के अंदर दिल्ली ने 2010 क एक से अंदर क्वनवेल्थ करवाया गम iron की समय पर हुआ था और और कॉमन मेल्थ 2008 शबिस होने वाला है विक्तवरी या ऑस्टेलिया के अंदर चैकल आह पूंग कर रहे हैं अपने को कुल मिला के महा पर क्वेस्टन निकालना है अब देखो मीरा बाई चानू जो है इन्होंने किस के अंदर जीता वेट लिफ्टिंग जरे में लाल रिनुगा किस के अंदर जीता वेट लिफ्टिंग अचिंता शेयोली किस के अंदर वेट लिफ्टिंग कुधीर मैंस हेवी वेट पैरा पावर लिफ्टिंग के अंदर बजरंग पूनिया मैंस 65 kg फ्री स्टाइल रैसलिंग अब ये जो खिलाडी है ना अपने को उनका कौन सा खेल है वो याद रखना है जितने भी खिलाडी है इनका खेल ऐसे पूछ लेंगे अचिंता शेयुली हाल ही में चर्चा में रहे कौन से खेल से संबंदी थे अपने को ऐसे याद रखना है कि के बाद में शाक्षी मलिक कौन से एक ओलंपिक के अंदर मैडल जीता था इससे पहले कहां पर हुआ था 2016 2016 वाले के अंदर इन्हों ने जीता था और इसके बाद में अब रैस्लिंग के अंदर वापिस से इन्हों ने कमबैक किया है 62 kg के अंदर खेलती है यह कुस्ती तक्सी मलिक हो गया इसके बाद में मिस्टर दिपक पूनिया मैंस 86 kg प्रिश्टाइल रैसलिंग अंदर खेलते हैं रवी कुमार दया 57 kg यह भी रैसलिंग विनेश्ट वोगाट यह भी रैसलिंग नवीन यह भी रैसलिंग नितू गंगाज क्या आती है वुमान 48 kg minimum weight boxing के अंदर अमित पंगाल यह काफी चर्चा के अंदर रहे थे क्योंकि इनका struggle बहुत लंबा रहा है क्लब कई सारे international events है वहां पर यह चूक जाते थे इनकी तैयारी हमेश अच्छी होती थी आखिरकार यहां पर आकर के इनको medal मिला है तो अपने को भी इनसे inspiration लेनी चाहिए जो वह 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 आगे अब अपने आथ के अंदर है यह परिक्षा तूकना नहीं है इस्वार माइंड कूल करते वे चलना है उसके बाद में निखज दरीन यह भी काफी चर्चा में रही थी कौन सी है बॉक्सिंग खेलती है पीवी सिंदू सबको पता है बैडमेंटन खेलती है लक्षे शेन यह भी बैडमेंटन सत्रिक्ष, साहिराज, रंकर एड़ी और तिराग सेथी यह मैंस डबल बैडमेंटन के अंदर एल्डोज पॉल ट्रिपल जंप एथलेटिक्स यह पहली वार हुआ है एल्डोज पॉल ने ट्रिपल जंप के अंदर जीता है इसके लिए यह अती महत्वपून है भारत की जो वुमन्स टीम थी इन्होंने पहली वार लॉन बॉल के अंदर भी मैडल जीता था और इसके बाद में अचिंता शारत कमल और स्रीजा अकुला मिक्स रबल टेबल टैनिस यह वह है जिनको ध्यांचन खेल रतना बॉर्ट दिया जाएगा 40 साल की उमर है इनकी के बाद में अचिंता शारत कमल ने मैंस सिंगल के अंदर भी जीता और भवानी बेन पटेल इन्होंने वुमन सिंगल टेबल टैनिस के अंदर इनाम जीते हैं तो एक वार मैं वापिस से रिवर्स करता हूं एक वार इनको सब को पढ़ो पहले यह पढ़ लो भवानी बेन भवानी देवी वो जो आप कह रहे हो वो टोक्यो ओलम्पिक्स के अंदर था हाँ अले पीछे झाल झाल कि इतनों का याद रखेंगे अ कि बहुत ज्यादा इंफोर्मेशन पोवर लोड हो जाएगा ज्यादा तर आज कल मैंने अब्जर्व किया है रीसेंट पेपर के अंदर कैसे पूर्च अभी ने इस होगाट कौन से केल से संब्द देते हैं वैसे इतनी ज्यादा इंफोर्मेश यह काफी चर्चा का विशय रहा था इंडिया की जो हॉकी टीम है इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था इस गेम के अंदर और ऑस्ट्रेलिया से यह मैच हा रहे थे 07 से और यह जो पी आर्स रजेस है यह गोल कीपर है भारत्य टीम के और यह काफी चर्चा में रहे थे उस सम कि ओपनिंग नहीं क्लोजिंग में इसके बाद में कौन-कौन है टीम के मेंबर तो अपने को इनके नाम याद रखने पड़ेंगे पियार्स रजेट्स सबसे ज्यादा चर्चा के अंदर यह इसके बाद में कृष्ण पाथा वरुन कुमार सुरेंद्र कुमार हर्मन प्रीथ स इसके कैप्टन नहीं है कि इनके डेप्टूटी यह नहीं है कि अमित रोहिडा जुग्राद सिंग चर्मन प्रीथ सिंग हार्दिक सिंग विवेक प्रशाद समसेड सिंग इन सब के नाम एक एक वार ध्यान रखो क्या पता वहां पर पूछ ले सबसे ज्यादा चांस मनते है एक इनके और एक इनके तीन के तुकि यह ज़्यादा चर्चा में है है अब इससे ही रिलेटेड होकी इंडिया के नए चेर्मैन बन चुके है मिस्टर दिलीब तरकी जो पहले इंडियन होकी टीम के कैप्टेन हुआ करते थे और इंडिया की जो वोमन्स होकी टीम है इन्होंने भी ब्रॉंज मैडल जीता इंडिया की वोमन्स होकी टीम काफी अच्छा कर रही है अगर याद हो तो जब टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे इसके अंदर वो लास्ट के अंदर चूग गए थे तो पीम साहब ने उनको फॉन ब्रॉंज मेडल यहाँ पर मिला है कैपटन कौन सविता पूरिया स्के बाद में यह पूरी टीम है इनकी है कि आधर कि पॉल वोट एक इसके अंदर सब को मैडल मिलता है एएक रहिक के क circum को देदिया यह जितन भी Nine members है इन सब को मेड़bab्रत कूंद मेडल मिला है और अब करते हैं टेनिस से रिलेटेट जितने विए हैं तो मैंने आपको नक्षे के अंदर बताया था कौन सा पहले होता है यह हमारा नक्षा सबसे पहले नीचे ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया से उपर आओ फ्रांस फ्रांस से आओ बृटेन बृटेन यूएस में कर दो खत इन् से के मेडम कहां से आती है ऊस्ट्रेलिया से आती है जीता है हमारे को मैंद याद और भी आसान क्योंकि अगला फ्रेंच ओपन वीसी ने जीता और यह इसका घर का खेल है यहां पर कभी नहीं आरता है क्ले कोड का किंग का जाता है और दूसरा वुमन सिंगल किसने जीता है लिगाश वाइट एक ने और यह भी अपना जीवन आसान करेगी क्योंकि एक ग्रें पाकिना यह आती है कजाकिस्तान से इन्होंने वुमन सिंगल टाइटल जीता और इसके बाद में मैं सिंगल कार्लोस अलकराद स्पेन से आते हैं काफी छोटी उम्रस हैं बहुत चर्चा में थे यह उस समय पर और वुमन सिंगल इगाश वाइट एक कि पहले भी कोई जीत च इसके बाद कौन सा फ्रेंच फिर कि नाम क्या है उसका विम्बल्डन और इसके बाद में यूएस ओपन अब इनसे रिलेटेट कुछ फैक्ट्स है वो देख लेते हैं विम्बल्डन ओपन जो है यह अठारा सो सततर के अंदर शुरू किया गया था ओल्डेस टैनिस का टुनामेंट है तो ऐसे पूछ ले टैनिस का सबसे पूराना टुनामेंट कौन सा विम्बल्डन कहां पर है य यह ग्रास कोड पर खेला जाता है यह यह अठारा सो 181 के अंदर खुला जाता है और अठारा सो एकांड में यह क्ले गोट और ऑस्टेलियन ओपन यह उन्निस सो पांच यह हाड को देखो तो तो हो गए हाड़ कोट वाले एक ग्रास कोड अपने को ज्यादा चर्चा के टाफेल नाडाल की वज़े से यह तो गए अलग-अलग और वाकि यूएस और उस्टेलियन है यह दोनों हार्ड कोड पिद नॉर्मल जो कोड होता है इसके उपर हो जाएगा और कई सारे और भी टैनिस के इवेंट्स होते रहते हैं तो इसके अंदर मैं सिंगल इंडो नेशन ओपन के अंदर जीत लिया विप्तर एक्सल सरने जो की डैन्मार्क से आता है वुमन सिंगल टाइजू ये ये चाइना की टाइपे से आती है टाइपे टाइवान कोई तो कहत है है कौन साइलेंड है कि कॉर्मोस आइलेंड इसके अंदर डैथ हो गई थी निता दी सुभास चंद्र बोस के बाद हुआ जापान ओपन इसके अंदर जापान में हुआ है तो यह इसे याद रख लो जापान का याद में था इसने जीता है निश्व मोटो इसका नाम है और जापान की अकाने यामागुची गरागरू उन्होंने सारे अवार्ड है वो जीत लिए अपने को चार जो ग्रेंड स्लैम इवेंट है वो याद रखने होते हैं के बाद में यह सारी इंफोमेशन मैंने इसलिए डाल दी कि आपको यह नहीं लगे कि कुछ छूट गया है एक एक वार्ड सारा पढ़ लो बाद में वहाँ पर अगर क्लिक कर जाए तो अच्छी बात है पिर देखिए वाशिंग्टम ओपन सिटी ओपन इसको किसने दीता ने किर्ग्योस ऑस्टेलिया से मुमन सिंगल लिवडी मिला समसोनोवा रशिया से फिर 2022 नेशनल बैंक ओपन टैनिस टूनामेंट कहां पर हुआ मॉंट्रियाल कैनेडा के अंदर मैंस सिंगल पैबलो केरे नोबस्टा स्पेड कुमन सिंगल सिमोना हालेप रोमानिया और ये अपने को याद रखना है भारत ने दो गोल्ड मैडल जीते हैं 2022 के वर्ल्ड डबल्स स्कॉस यह बहुत चर्चा में रहते है जोसना चिनफा कौन से खेल से संबन दीत है सिदा याद रखना है सिस पूश्जेंगे जोसना चिनफा कौन को लünde की यह उस समय पर जब यह जीता की इंदर रहा था के बार डीपी का पलिकल और सोरभ अजान ने इस आफान कर दिया एक तो य कि फिर हीरो एफ आइज फोकी कि लुजैन के अंदर हुआ 2022 के अंदर मेंस टीम भारत ने जीता है यहाँ पर पुमंस टीम पुरुगवे ने जीता है कौन से कॉंटिनेंट में अब तम ताटा बाई बाई साओध अमेरिका के अंदर है कल अपने नक्सा देखा है पुरुगवे परागवे के बीच के अंदर कौन सा देश आजाता है अर्जेंटीना लियोनल मैसी वहीं से है तो 2022 बैडमिंटन एशिया चैंपियंशिप भारत की पीवी सिंधु ने यहाँ पर जीता है तो 2022 आई डबलू एफ जूनियर वर्ल्ड चैंपियंशिप हरसेदा शरत गरूर पहले भार्टिय बन चुके है जिन्होंने गोल्ड मैडल जीता है यहाँ पर के बाद सेकेंड खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम बैंगलोरू करना टका के अंदर हुए और यहाँ पर जैन युनिवर्सिटी जो है बैंगलोरू की यह इसकी होस्ट थी यहाँ पर यह इवेंट हो रहे थे और सबसे ज्यादा मैडल भी इन्होंने जीत लिए खुद पर हम पहले भी काफी चर्चा कर चुके हैं और इसके बाद में कई और भी लेटेस्ट अपकमिंग स्पोर्ट इवेंट वेन्यूज होने वाले जैसे पूछ लेते हैं कि अभी यहाँ पर हुआ है अगला कहां पर होने वाला है यहाँ पर स्लाइड के अंदर मैंने इन्फोर लेटेड जितना भी कंटेंट जो मुझे विजिबल लगा वो सारा मैं उसके अंदर डाल दूँगा कौन-कौन से इवेंट है देखो पहला कॉमनवेल्थ गेम्स अभी कहां पर हुए बर्मेंगम इंग्लेंड अपने को पता है दो जार्चबिस में होगा विक्टोरिया औस अस्टेलिया के अंदर कौन सा होगा यह देविश्वा होने वाला यह कि के बाद में समर ओलम्पिक्स तोजार चौबिस पैरिस फ्रांस का शुभंकर है उसका गटन कर दिया गया अपने कल की क्लास के अंदर ही देखा है लाल कलर की जो फ्रेंच रिवोल्यूशन के समय लिया दोजार सः इस्तानबुल तर्की कि ऐधकर कैसे रखना है hamburgh घूंपर फ्राला तो कि वहां के वाद में गूम जाएंगे लॉज अंज्छले यूए से फिर वहाल से कहां जाना है जाना है तर्की जाना है इस्तानबुल तर्की की वह बाद कैपिटल कॉन सी है इस्तानबुल है कि यह अंकारा है जादा तर लोग यह करके आएंगे काला चश्मा लगा के बाहर आएंगे जाएंगे सारा सही करके आया हूं मैं तो फिर की मिलाएंगे तब आएंगे खोटो बता रहे हैं गलत हो जाएगा अंचर के बाद एको विंटर ओलम्पिक्स 2022 विजिंग चाइना 2026 मिलान इटली के अंदर फिर समर यूथ ओलम्पिक्स 2026 चौथा इवेंट होने वाला है यह डकसार सेनेगल के अंदर फिर आते ह सब्सक्राइशन गेम्स 2022 होगा चाइना के अंदर 2026 नागोया जापान नागोया प्रोटोकॉल भी है किससे संब्सक्राइब याद रख लो अभी हो सकता है इससे क्वेस्टन आ जाए पायो डाइवर्सिटी जैव विविदता से संब्सक्राइब नागोया प्रोटोकॉल आइची टार्गेट्स जो है वो भी इसी से संब्सक्राइब यहां पर अभी क्या हो रहा है पीफा 2022 पॉल का नाम अल रहला अगर याद हो तो एक ट्रेवलर हुआ करता था इबन बतूता वह गाना है बगल में जोता है वह वाला याद गर लो उसका जो ट्रेवल लॉक था जो उसकी डाइरी थी उसका नाम ता अल रहला जिसके नाम पर इन्हों ने रखा है फिर 2034 होगा रियाद साओधी अरेबिया के अंदर फिर फीफा वर्ल्ड कप 2022 अभी हो रहा है कतर 27 होगा कैनेडा मैक्सिको यूएस मिलकर के करवाएंगे अकेले से पार नहीं पड़ेगी तो 2023 वुमन्स फीफा वर्ल्ड कप औस्टेलिया और न्यूजिलैंड मिलकर के करवाएंगे अभी यहांपर चल रहा है अगला होगा कैनेडा मैक्सिको यूएस नीचे नीचे आता है मैक्सिको फिर आता है यूएस फिर उपर आता है कैनेडा यहां ते लाइन से ऐसे तरांगे इसको इवेंट फिर फीफा अंडर ट्वण्टी मैंस व्ल्ल्ड कुप इंडो नेशिया के अंदर 2022 के अंदर होगा अंडर 17 अभी कहां पर हुआ अगला मैंस का पेरू पेरू कहां पर हैं कि कल मैंने वताय था कि यहां पर वह अल निनो ला निना इवेंट के अंदर पेरू आता है पुल्ड करंट से इदर फिर फीफा के कलब वर्ल्ड कप 2021 कतर अभी 2022 में यहीं पर हो रहा है फिर 2021 अठार बाद जो था वो जापान के अंदर नैशनल गेम्स 2022 गुजरात अपन पहले कर चुके हैं तो यह पूरी लिस्ट मैंने इसलिए डाल दिये कि क्विक रिविजन हो जाए आपका फिर आइसी सी का मैंस टी ट्वंटी वर्ल्ड कप इसी सी वुमंस टी ट्वंटी वर्ल्ड कप साउथ अफ्रिका आठवा पिर क्रिकेट वर्ल्ड का पचास ओवर वाला 2023 में अपने यहां पर करवाएंगे देखते हैं क्या होता है तो 2027 में साउथ अफ्रिका के अंदर कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स ट्रिनी डेड एंड टोबैगो हां पर है यह फिर वर्ल्ड एटलेटिक्स चेंपियंशिप 2022 यूजीन ओरिजन यूएस 2023 बुड़ा पेस्ट हंगरी फिर कॉमनवेल्थ आर्ट्री सुटिंग यह 2022 भारत में होगी इसलिए यह इंपोटेंट है तो इसके अंदर देखो में में जो जहां चाहां पर भारत का नाम आ रहा है ना उसको तो अपने को याद रखना ही रखना है वाकी अगर याद रहते हैं तो ठीक है नहीं रहते हैं तो ठीक है तो फिर होकी वर्ल्ड कप 2022 पुमन का स्पेल निदरलेंड मैं का दो जार टेविस के अंदर होगा भूबनेश्वर राउद केला ओडिसा तो यह इवेंट ह हो गया हमारे लिए इंपोर्टेंट हमारी भारत की जो होकी टीम है इसके स्पॉंसर भी यह हैं कि हुआ हुआ है कि अगर दूए निकल गहा है तो देखो फीफा वुमन्स वर्ल्ड कप दो जार टेविस ऑस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड के बीच में वर्ल्ड बैड मेंटन वर्ल्ड चैंपियंशिप दो जार सब्विस यह भारत के अंदर होने वाली है हिलो इंडिया यूथ गेम हरियाना दो जार इकिस के अंदर 2022 कहां पर अध्यप्रदेश 2022 का FIDE Chess Olympiad अपन देख चुके हैं आइसी सी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप फाइनल्स 2023 ओवर लंडन 2025 लंडन यह अपना आसान कर दिया कि लंडन के अंदर ही होने वाले कर देखना तू है कि अधर देखना तू है कि अधर अधर में अमा कान बोल रहा हूं यह क्लास में बोर्ड हैंग हो गया है अधर इस अधर इस वारे में कोई ग्यान नहीं पूड हैंग हो गया है इस अधर आसफोर्ण झास प blur में कैश कोई तू हो वारे जुडर इस वारे में बोते हैंग हो गया है यजर हो जो सोरक ड़ हो सम्ःफनन है पोग में जो भी हो ऊपकर कर दो यहा कर कि छया ओ, इस बह gonna ओ भी हो आगो जो झाल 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 तो इसके बाद देखो अपना बड़ा इवेंट एक हुआ एशिया कप 2022 के अपन यहां पर देख रहे हैं मैंस वाला मैंस के अंदर भारत जीता नहीं है वुमंस वाला है वो भारत ने जीता है यह पंदरवा एडिशन था एशिया कप के क्रिकेट टुनामेंट का और मैच जो है वो टी ट्वांटी फॉर्मेट के अंदर खेले गए यूए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर पहले कहां पर होने वाले थे श्री लंका ने कह जिया कि पैसा नहीं है हम नहीं करवाएंगे इसके बाद में इनों ने करवा लिया अब दोजाट टेबिस का एडिशन जो है यह वेन्यू चूज किया गया अभी अभी तो पाकिस्तान आगे देखा जाएगा कहा पर होता रहे पहला मैं जो है वह 47 अगस्त को अफगानिस्तान और श्री लंका के बीच में खेला गया अफगानिस्तानी मैच जीत दा हौक मैंस ने जीते हैं और साथ टाइटल ही वुमन्स ने भी जीत लिए हैं रनर अप यहाँ पर फाइनल के अंदर था पाकिस्तान पाटिसिपेंट थे छे फ्लेयर आफ दे सीरीज थे वनिंदू हसारंगा जो की आते हैं श्री लंका से के बाद मैं सबसे ज़्यादा रन यहाँ पर पाकिस्तान के मुहमद रिजवान ने बनाए सबसे ज़्यादा विकेट्स यहाँ पर भुगनेश्वर कुमार ने लिए अब इसके बारे में और क्या-क्या इंफोमेशन होती है वो सारी कुछ मैंने यहाँ पर डाल दिये फोस्ट नेशन कौन था यू एई पंदरवा एडिशन था सताईस अगस्ष से ग्यारा सितंबर चैंपियन श्री लंका छटा टाइटल रनर अरप पाकिस्तान स्पॉंसर डीपी वर्ड नेक्स एडिशन पाकिस्तान लेटेश एडिशन इसके बाद में प्लेयर आफ दे सीरीज मानिंदु हसारंगा मोस्ट रन मुहमद रिजवान मोस्ट विकेट भारत के भुवनेश्वर कुमार भारत की इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टान रोहिर सर्मा भारत ने सबसे ज़्यादा वार एशिया कब जीता हुआ है सांत वार पर अभी अब पिछले काफी समय से कोई भी बड़ा नहीं जीता है हमने अब यह देखो यह बहुत तर्चा में है क्योंकि देखो इसके प्रेजिडेंट कौन है प्रेजिडेंट कौन है तो प्रेजिडेंट कौन है तो मिस्टर जैसा हेड़ क्वार्टर है कौलंबो श्री लंका के अंदर फॉर्मेशन हुआ उनिस सितंबर उनिस सो तिराण में वाइस प्रेजिडेंट पंकज खीम जी मेंबर्शिप सब्विस एस्सेशियेशन से पेरेंट और्गेनाइजेशन वही है आई सीसी कौन है इसका ग्रेक बार कर लेख आज से यूजी लेंड चैन्स और इसके बाद में क्रिकेटीम ने जीता था ऐशिया कप कृपों है क्यक्यू क्यूं स्री लंका के सामने कौन थे पाकिस्तान यहां पर यह जो मैच हुआ है यह हुआ है सिलहट बांगलादेश के अंदर और इंडिया की टीम है वही सेम इन्फोमेशन साथ ही मैंस ने जीते हैं साथ ही वुमंस ने जीते हैं और यह भी एक बड़ा इवेंट हुआ था अलांकि यह स्पोर्ट्स के अंदर इतना नहीं है पर तर्चा का विश्य था और यहां पर स्टेडियम का नाम कंजू रूहान स्टेडियम में इंडोनेशिया के अंदर पहले कवर कर चुके हैं कि यहां पर भगदर होई थी इसकी व उलम्पिक्स मैंने यहां पर कवर करने की वह वह कोशिश पर ऊपरने की कोशिश के ठोड़ा पूरा नहीं हो कशचिऔर की सबसे पहले तो यह क्येंस आता है कई पांच-छले किसका परतिक भादि में ऐसिया करते हैं यहां पर पांच चल्ले होते हैं इसके अंदर के बाद में पहला जो modern Olympics है यह हुआ था इटेंस ग्रीस के अंदर 1896 के अंदर परपस क्या था इन Olympic Games का के पूरे विश्व के जो finest male और female athletes है इनको पूरा एक platform पे लिकर क्या आना पहले भी पूराने जमाने में भी Olympics हुआ करते थे बाद के अंदर वो बंद हो गए थे अब इसके अंदर winners in each of these contests are now generally regarded as the champions in the spade for the four year तब तक अगला नहीं होता है तब तक उनको champion माना जाता है जैसे बाला फैंक के अंदर अपने निरत चोपड़ा जी जो है इनको champion माना जाएगा अगला होगा तब तक के बाद में minimum age क्या है इसके अंदर तो 16 साल minimum age है और maximum age जो है वो sport के अनुसार तैग की जाती है तो पहला कहां पर हुआ अठारा सुच्यानवे कहां पर एथेंस के अंदर अब तोक्यों Olympics की बात करें तो यह 2020 Summer Olympics इने कहा जाता है और इस नली यह 2021 के अंदर हुए और साइकल खराब ना हो इस वज़े से इसे 2020 कहा जाता है 2020 माया कोविड नाइंटीन की वज़े से सब कुछ बंद था इसलिए नहीं करवाय गया अगला जो है वो 2025 में नहीं होगा तो 2024 में होगा अब यह कब से कब तक हुए तो 24 जुलाई से लेकर के 9 अगस्त 2020 तक हुए बाद में यह कोविड नाइंटीन की वज़े से सब कुछ इससे सेटल कर दिया गया ओपनिंग सेरेमनी इसके बाद में इसकी 23 जुलाई 2021 को हुई थी और यह ऑफिशली एंड हुए 2021 के अंदर आठ अगस्त दोजार इक्यस तेम डीट है एक दिन पहले इन्होंने चेंज कर दिया इसको सेडूल को के बाद में जितने भी स्पोर्स पर्षन थे फ्रॉम आल तो कि 1902 में के अंदर एक रियो डी जैनेरियो जो ब्राजील के अंदर है यहां पर एक अर्थ समिट हुई थी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेट सबसे बड़ी समिट मानी जाती है और अभी-अभी कॉप 27 के कारण से हो सकता है कि इसके उपर भी पूछ लेके पहली अर्थ स 100डव 27 के अंदर गए तो उन्होंने कहा था कि हमने पहली समिट हमारे यहां पर करवायी थी और हम चाप 30 जो है वह आप हमारे यहांपर करवा और हम इसे अमेजन के गने जंगल है वहाँ पर करवाना चाते हैं सब को बताना चाते हैं कि क्या आलार चल रहे हैं इससे से भी जुलाई दोजार 21 को अलंपिक स्टेडियम टोक्यों के अंदर और फॉर्मली इसे शुरू किया गया जो वहां के समराथ है नरू ही तो इनके द्वारा प्राइम मिनिस्टर कौन है कि जापान के अभी अभी किस की डैथ हुई भारत ने पता विबुशन कब दिया एक्किस एक्किस में वाड़ फॉर्मेशन में भी उनका योगदान है भारत के लिए महत्व पॉन है प्यम साब खुद गए उसको याद रखना कि अधि इसके बाद में देखो एक क्वेस्टन आज सकता है कि इसका थीम क्या थी मोटो क्या था वूविंग फॉर्वर्ड युनाइटेड बाई इमोशन ये इसकी थीम थी टोकियो ओलंपिक्सी ओपनिंग सेरेमनी के अंदर इंडिया का जो नंब़ था वो 21 पर था 205 409 इसके अंदर परेट के अंदर इस्सा लिया यह यहां पर लेते हैं उस समय पर मनप्रीज सिंग यह ध्वजवाग थे यहाँ पर कि टीम जे उथी इन्होंने alphabetical order के अनुसार यहाँ पर हिस्सा लिया, language के अनुसार आते हैं और generally organizing committee जो है वो तै करती है और जो host city है उसकी जो dominant language है उसके हिसाब से तै होता है इसके कारण से भारत का 213 था कितनी राम कानी में में क्या है और कितने नंबर पर अगर ऐसा पूछ ले तो 215 नंबर पर कितने दल थे 205 दल थे तोटल अब यह है मैडल टेली और भारत देखिए है इसके अंदर 47 नंबर पर पहले नंबर पर चाइना 38 गोल्ड 30 सिल्वर और 18 ब्रॉंज 86 के बाद युनाइटेट स्टेट 34 फिर जापान फिर ग्रेट ब्रिटेन फिर आरोसी फिर ऑस्टेलिया फिर जर्मनी फिर इटली फिर नीधरलेंड्स यह आरोसी क्या है कई खिलाडी ऐसे होते हैं जो कि किसी देश की टीम से खेलना नहीं चाहते हैं हाँ या फिर उनको है वो देश बेशते नहीं है जैसे माल लो आप बहुत अच्छा खेल रहे हैं और आप चाते हैं कि आप इस्पोर्ट्स के अंदर खेलने जाएं पर भारत क्या देगा कि नहीं हम आपको बेजना नहीं चाहते हैं तो आप उलंपिक की कमेटी जो होती है उसकी अलग से टीम होती है उस टीम के अंदर खेलते हैं यह पांच वे नंबर पर रही है भारत का 47 सेवन अब तक का सर्व स्रेश्ट परदर्शन यह कहा जा रहा है वन गोल्ड फिर इन्हों ने जीता यहां पर दो यहां पर सिल्वर आए चार यहां पर ब्रॉंज आए अब यह जितने भी सांतों मैडल है यह हो गये हैं हमारे लिए इंपोर्टेंट यह हमारे स्टार्ट सबसे पहले स्टार्ट ऑफ इंडिया के अंदर एज यूजवल गोल्ड मैन नीरत चोपड़ा अब नीरत चोपड़ा जो है इन्हों ने भारत का पहला गोल्ड मैडल जीता है एथलेटिक्स के अंदर और स्टार बन चुके हैं यह इसलिए हो गया है इंपोर्टेंट ओक्यो जाकूब वर्ल्डेज आप कह रहे थे ना कि वो किसको अरा के जीता है यह काफी न्यूस के अंदर थे उस समय पर जब यह इवेंट हुआ था जनरली यह इवेंट्स कम देखता हूं यह मैं देखा था और कमबैक जो है वह वाकई में नीरत चोपड़ा का इस इवेंट के अ स्कांदार था तो इसके बाद में और कौन कौन यहां पर देखे सिल्वर मैडल मिल गया जाकूब को इसके बाद में ब्रॉंज मैडल विल गया विच जैव वैसली नाम भी अजीव है ब्रॉंज मैडल निरज ने पहला भारत का गोल्ड मैडल जीता है एथलेटिक्स के फस्ट एवर है इसलिए ये हो गया है important के बाद मैं second number पर साइको मीरा बाई चानू कौन सा medal? silver medal क्या event था तो इंडिया की weight lifter मीरा बाई चानू इन्होंने silver medal दीता टोक्य ओलम्पिक्स के अंदर इन्होंने total weight उठाया 202 kg गोमंस जो category है 49 kg इसके अंदर ये खेल रही थी 49 kg ही इनका weight है और 202 kg टोटल किलोग्राम इन्होंने इसके अंदर उठाये न्होंने number one पर रही थी house you of china इसने जीता था gold और हमारी मेरा बाई चानू ने जीता यहाँ पर और common wealth के अंदर पहला gold मेरा बाई चानू उने जीता है के बाद में यह इंडोनेशिया की जो थी तीसे नंबर पर रही विंडी अलिसा इससे काफी आगे थी bronze medal इनको मिला और यह भारत का second medal है weight lifting के अंदर अब तक का previously इससे पहले किसने जीता है कि 2000 के जो olympics होए थे Sydney के उसके अंदर मैडम करना मलेश वरी जो है इन्होंने medal जीता वाए इसके बाद में second medal ही है यहां पर और फिर पीवी सिंदू यह भी भारत की star काफी जगहों पर इन्होंने किया है और अब यह ऐसी unique बन चुके है जिनके पास में दो medals है एक olympic का इनके पास में silver है और इसमें bronze medal है पीवी सिंदू है बाँ सेकेंड मैडल एड़ ओलम्पिक्स दिस यह इंक्लूडिंग ब्राँज शी है बाँड टोक्यों ओलम्पिक्स 2020 इन्होंने जो 2016 वाला वा था इसके अंदर जीता था और इस्वार पीम साब के साथ में जब वो मीटिंग बाद में बुलाई गई थी इसके अंदर इनका फोटो था इसमें दोनों medal दिखा रही है और पहली ऐसी है जिनके पास में silver और bronze दो-दो रवी कुमार दहिया इनका statement काफी खतरनाक था उस वक्त पर यह पोटो के अंदर आप देख रहे होंगे काफी दुखी दिख रहे हैं क्योंकि इन्होंने कहा था कि medal यह मेडल भी होता है बाकी सब तो भäस ठीक है यहीं ध्यान कहते के लिए अ अपने को पर यहीं कि लिए अपने गया रखना थिटे संतुbook के लिए वैंदे को एक्जाम निकालना है इसस वाल सेलेक्शन लेना है बाकी सब बाते बेमाने है रवी कुमार दहिया जो है इन्होंने भी यहां पर सिल्वर मैडल जीता है रेस्लिंग फ्री स्टाइल के अंदर इन्होंने 57 केजी वेट के अंदर जीता है इसके अलावा इन्होंने 2019 की जो वर्ल्ड रेस्लिंग चैंपियंशिप है इसके अंदर भी ब्राउंज मैडल जीता है के लावा यह दो वार के एशियन चैंपियन भी रह चुके हैं फाइनल के अंदर इन्होंने आरो सी जब और उगुवेव जो है काट लिया था बुरी तरीके से फिर इन्होंने छोड़ा नहीं था था वैसे छोड़ना नहीं है लास्ट तक और इसके बाद बजरंग पूनिया यह भी हमारे पहलवान इन्होंने भी यहां पर जीता मैडल बजरंग पूनिया इस दो ओनली इंडियन रेस्लर तो विश्व कुस्ति प्रतियों गिता है इसके अंदर तीन मैडल जी टुक है 65 kg वेट के अंदर पेलते हैं और यहां पर इन्होंने ब्रॉंज प्रतियों गिता चलती है भारत और कजाकिस्तान वालों की आपस में यहां पर बजरंग पूनिया ने जीता है मैडल इसके बाद में देखते हैं नेक्स कि इंडिया मैन्स की जो होक्की टीम है यह भी काफी चर्चा में रही थी क्योंकि इन्होंने रही जीता है इन्हों ने यहाँ पर जर्मानी को हराय है कम बैक मैच के अंदर और इनसे यहाँ पर इनको मिला है ब्रॉंज मेडल CWG के अंदर कौन सा मेडल Commonwealth में जीते सिल्वर यहाँ पर जीता इन्हों ने ब्रॉंज इसके बाद में और ऐसे ही कई सारे इन्फोमेटिव वीडियो और डेली करेंट अफेर्स दे हिंदू इंडियन एक्स्प्रेस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल उमाकान परोहित को इससे यह जो स्पोर्ट्स इवेंट हुए हैं इससे रिलेटेट जितने भी क्वेस्टन्स वगेरे बनते हैं और भी सारा कंटेंट आपको मिलेगा मेरे इस टेलिग्राम उमाकान परोहित यूपी ऐसी पर कुछ भी आपकी ग्वेरी है तो आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम दे उमाकान परोहित पर अभी तक पिक्चर बाकी है पोर्स अभी तक खतम नहीं हुए अब आता है वो आपके लिए कंटेंट जिसे आपको बार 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 रिविजन करते रहना है यह वो सारी चीजे मैंने अब यहां पर डाल दिये जिनसे हो सकता है क्वेस्टन कहीं न कहीं निकले कौन कौन सी है आए देखते हैं अब यह सारे वन लाइनर से एफसी वुमन्स एशियन कप इंडिया 2022 यहां पर चाइना ने जीती है यह चैंपियंशिप इसके बाद में सी एफ अफरे काप काप आप नेशन्स केनेगल ने जीता ताटा इस्टील चैस्ट टूनामेंट नौर्वे के मैगनेस कालसर ने जीता यह बहुत इंपोर्टेंट रेक्टी है इसे आ सकता है मैगनेस कालसर कौन से खेल से संबंद दीते हैं चैस से संबंद दीते हैं क्योंकि यह काफी चर्चा में रहते हैं के बाद में भारत के लक्षर से जो है इन्होंने जर्मन ओपन 2022 हुआ इसके अंदर मैडल जीता है पीवी सिंधू ने स्ट्रिश ओपन बैड मेंटन जो हुआ है 2022 का इसके अंदर गोल्ड जीता और यह काफी तर्चा में रही थी उस वक्त भारत ने तीसरा एडिशन जीता एस डबल एफ यू अंडर एटीन कुमंस चैंपियंशिप 2022 चारखंड के अंदर भारत के अंदर हुआ है और यह भी भारत नहीं जीता है के बाद में साधिक तरीक है इन्होंने गोल्ड मैडल जीता भूसू स्टार्ट चैंपियंशिप के अंदर पंकज आडवानी कौन से खेल से समझ देते हैं आधकल काफी फेमस है इस एरिया के अंदर वो गेंशिप विलियर्ट स्नूकर वो इसे टेबल पर बॉल डाल के खेलते नहीं है उस गेम से और यह भारत के काफी पुराने खिला डिया ही है और यह लगातार कई सारे व है 2022 की इसके अंदर आठ भी वार जीता है मैडल के बाद में इंडिया ने सिक्योर किये टोटल 17 मैडल्स इन एशियन रेस्लिंग चैंपियंशिप रवी कुमार दहिया ने यहां पर भी जीता है गोल्ड इन्होंने कौन सा जीता है तोक्यों के अंदर प्रॉंज या सिल्वर मैंने पूरी स्टोरी बता ही ना कि मैडल तो गोल्ड ही होता है सिल्वर तो सब ऐसे ही है कि बास अंतोष ट्रॉफी के स्केल से संबन दीते हैं किसने जीता है यहां पर अपने कवर किया इसको वेस्ट बेंगॉल को हराया केरल आने जीता ही है और भारत के नीरत चोपड़ा ने गोल्ड जीता कौरटेंड गेम्स 2022 जो कि फिनलैंड के अंदर हुए के बाद में प्र कि सारे वन लाइनर से आपको बार-बार इनको बढ़ना पड़ेगा क्लिक वहां पर कोई गड़ जाए जो गड़ जाए के बाद में पीवी सिंदु ने सिंगपोर ओपन टाइटल भी जीता 18 वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियंशिप भारत का 33 स्वाइस्थान राह है USA ने टॉप किया है और यहां पर भारत ने सिर्फ एक सिल्वर मेडल जीता मिस्टर नीरत चोपड़ा फर्स्ट एडिशन बॉक्सिंग कप 2022 कजाकिस्तान और भारत की गीती का और आफिया पटान ने जीता है भारत ने यहां पर 14 मेडल जीते हैं के बाद में जो 2024 का ओलम्पिक परालम्पिक होगा का ओफिशल स्लोगन है गेम्स वाइड ओपन इसका मैं स्कॉर्ट बताओ अब बंकर अब कर अब कर अब कर अब कर अब कर नाम यह याद रखो के बाद में मास्टर कार्ड है वो अब रिप्लेस कर रहा है पे टी एम को एस टाइटल स्पॉंसर ओफ बी सी सी आई मैच यह सारी डीटेल्स एक वार पड़ो इससे कर अब आई कि अगे कि अगे कि अगे के बाद में कैस्पर रूड विंस 2022 का स्विस ओपन टैनिस टूनामेंट टैनिस टूनामेंट स्विस ओपन है इसे पूछ सकते हैं स्विस ओपन किस से किस खेल से संबन देते हैं यहां पर 2022 यूनियन ओफ यूरोपियन फुटबॉल एक्सोशियेशन यूरोपियन फुमंस फुटबॉल चैंपियंशिप इंग्लेंड ने जीता है जर्मनी के खिलाब यूई एफ चैंपियंज लिग किसने किया है अपन नहीं कोई है क्या एक बाद में मनीश कल्यान जो है वो पहले भाटियों बन गए है इन्होंने यूई एफ वुमंस चैंपियंज लिग के अंदर जीता है मनीशा कल्यान इनका नाम है इतना बड़ा टाइटल अगर कोई आजीब सा तो वो जीता है नीरत चोपड़ा ने पूजा ओजाने जीता भारत का पहला मैडल इन्होंने जीता है कैनोई स्प्रिंट एंड पेरा कैनोई वर्ल्ड चैंपियंशिप तेज भागने वाली स्प्रिंट जो होती है इसके अंद गोल्ड मैडल जीता है इन्होंने वर्ल्ड कैड़ेट जूड़ो चैंपियंशिप हिमाचल प्रदेश करके टीम में जीता है विजह हजारे ट्रॉफी एक वार पढ़ लो इससे पीडिये मिल जाती है आपको चले आगे इसी सी अंडर नाइटीन एक शक्रिकेट वर्ल्ड कप जो है वह हमने जीता है स्री लंका को अराते हुए लदा की जो महिला टीम है इन्होंने नौवा नेशनल वुमंस आईस फोकी चैंपियंशिप 2022 जीता है और फस्ट एवर वर्ल्ड डेफ टीटवशंटी क्रिकेट चैंपियंशिप जो है वह किरला के अंदर होने वाली है यह ऐसी इन्फॉमेशन है जो कई वार हमें पता ही नहीं है कि केरला के अंदर होगी केरला ने कौन सा जीता है अभी संतोस टॉफी जो की फुटबॉल का है किसको रहा है वेस्ट बेंगवाल को इसके बाद में 2021 वर्ल्ड रैपिड चेस्ट चेंपियंशिप नौदीर बेक अब्दू सता रोग इनका नाम नहीं कि रिशब पंत इनको टेस्ट बैटिंग अवार्ड 2021 यह अवार्ड जिया गया इस्पें क्रिक इनफो के द्वारा के बाद में भारत ने आई सी सी अंडर नाइटीन क्रिकेट वर्ल्ड कप 2022 भी जीता है मेरा बाई चानू जी जो है इन्होंने सिंगापोर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल के अंदर भी गोल्ड मैडल जीता भारत अब होस्ट करेगा 2023 का आयो सी सेशन इन मुंबई आफ्टर 40 इयर्स यह वाकई में बड़ी बात है यह करवा रहा है मतलब भारत अपनी दावे होता है अगर किसी देश के अंदर उलंपिक हो रहा है मतलब वो देश के अंदर वाकई में काफी पावर है तभी वहां पर सारे देश को मैनेज कर लेगा प्रमोध भगत ने दो सिल्वर एक ब्रॉंज जीता इस पैनिस पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल के अंदर क्रिस्ट का है भंडार एक बार इसे बढ़िए अरत के पहले ग्रांड मास्टर कौन कि विश्वनाथन आनंद 75 लास्ट कितने हो गए एक 76 और हुआ है कल में डाला है टेली ग्राम पर आइसीसी अवार्ड मेंबर्शिप स्टेटस यह अपन कर चुके हैं कमबोडिया उजबेकिस्तान पोर्ट डी आईवरे इनको दिया गय है पॉर्मर वेस्ट इंडी स्रिकेटर किरॉन पोलाड 500 T20 मैच सबसे ज़्यादा खेले निरत चोपडा ने पावो नुरामी गेम्स तो है यहां पर सिल्वर मेडल जीता और बारत ने ब्रॉन जीता है अगेंस साउथ पोरिया एशियन मैंस अंडर 18 वर्ल्ट चैंपियंशिप तो क्यों अगला वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियंशिप 2025 भी और्गेनाइज करवाएगा 2020 का उलम्पिक भी इन्हों नहीं करवाया है इन्हों पर उलम्पिक होता है वहीं पर ही पैर अलम्पिक होता है और यह काफी न्यूज के अंदर रही थी वर्षी है भगवानी देवी जी इन्होंने गोल्ड मैडल जीता है वर्ल्ड मास्टर्स एथलेटिक चैंपियंशिप के अंदर कुछ नहीं सकते हैं यहां पर इन्होंने गोल्ड जीत लिया है पूरे विश्व के अंदर रही शर्मा पहले कैप्टान प्रिकेटिंग हिस्ट्री टुवें थर्टीन कॉंजिकेटी टी टी टुवन्टी पर क्या फायदा एक भी मेजर इवेंट नहीं जीता मध्यप्रदेश रंजी ट्रोफी 2022 तली बाट जीता है और 2022 तली प्रोफी वेस्ट जोन ने हराया साउथ जोन को भारत ने हराया नेपाल को चार्ट जीरो से 2022 का से एफफ अंडर सेवंटीन चैंप्टिंशिप टाइटल जो कि स्री लंका के अंदर हुआ है तुरंड कप किस खेल से समान देते हैं पंगलूरू ने आ रहा है मुंबई सिटी को यहां पर के बाद में यह नेपाल के अंदर हुआ बांगला देश ने ने नेपाल को रहाया वर्ड रैसलिंग चैंपियंशिप भारत के बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट इन्हों यूनाइटी ऐसे कुछ था ऐसे याद कर लो कि चुछ आफ यूनेटी से अपन कनेक्ट कर रहे हैं महाँ पर भारत के प्रणव आनंद जो है करना टका से आते हैं अंडर सिक्स्टी ओपन केटेगरी टाइटल है और ए आर लामा पार्थी तमिल नाडू से आते हैं इन्होंने अंडर 14 ओपन टाइटल जीता है वर्ल्ड यूथ चैंप चैंपियंशिप के अंदर की मामिया रोमानिया के अंदर हुई है सौदा और सोला साल की उमर के अंदर इन्होंने यहां पर मैडल जीतनी है ग्रैंड मास्टर अर्विंद चितंबरम जो है इन्होंने 22 दुबई ओपन चैस्ट टुनामेंट जीता के बाद में अरुद अर्जुन इरागाई सी इन्होंने 28 अबुध हभी मास् के अंदर एड़ करता गया निरत चोपड़ा पहले बाट ये बन चुके है जिन्होंने डाइमंड लीग ट्रोफी के अंदर जीता है इसके बाद में अनिस्का भियानी जोने गोल्ड मैडल जीता है मलेशन चेस्ट नीट के अंदर फॉस्ट एवर माउंटेन बाइसेकल वर् भारत होस्ट करेगा मेडन मोटो जीपी रेस दोजार तेविस के अंदर फॉर्मूला वान अपन पढ़ रहे थे अब भारत भी ऐसी आयोजित करवाएगा नवाग जोकोविच ने तेल अवीव उपन 2022 ये तेल अवीव कहां पर है अगली बताया मैंने कि राजदानी है इसराइल की ये और नवाग जोकोविच ने नव्यवा टाइटल जीता अस्तान अउपन का कि कि अले आगे कि कि लेवर कप किसे समद्ध टैनिस समद्ध जीता किसने पूरे वर्ड की एक टीम थी इन्होंने यहाँ पर जीता है योती यारा जी पहली भारतिय महिला बन चुकिया है जिन्होंने सब 13 सेकेंड 100 मीटर फड़र जो रेश होती है इसके अंदर जीता है कतर होस्ट कर रहा है 2023 का AFC Asian Cup फीफा ने अपना ऑफिशल जो मैस्पोर्ट है फीपा वुमन्स वर्ल्ड कप का यह अन्वील कर दिया है और इसका नाम है तजूनी सुभंकर जो है महिलाओं का जो वर्ल्ड कप होने वाला है फुटबॉल का इसका तजूनी रहने वाला है राइफल पिस्टॉल वाली जो है यह एजिप्ट के अंदर हुई है और भारत नहीं यहां पर 34 मैडल जीते हैं सेकेंड नमबर पर रहें पंका जाडवानी ने आई बी ऐसे वर्ल्ड बिलिएट चैंपियंशिप मलुशिया के अंदर वह यह जीती और यह बाइसाब जो है वो टेस्ट से संबन दिते हैं और इन्हों ने एक और चैंपियंशिप जीप फिर इन्हों ने सबसे पहले तो देखो कौन कौन सी है भारत के अंदर लांस भारत के अंदर दो तरीके के होते हैं अब अपने पास में इतना समय तो नहीं है इसके अंदर classical dance देखो कौन कौन से कफ़े बात के अंदर in dance को कहा जाता है listening करत का है कत् Heli कि इसके अंदर होती है वो कथा की थीम होती है वह कथा कली कोट कली ये जो यहाँ पर इतना clear नहीं आपाया है यह जो आप देख रहे हैं यह देखें आपर जो face का color होता है वो अलग-अलग character के हिसाब से अलग-अलग होता है कि इसके बाद में कुची-पूडी फिर सतरिया यह सतरिया dance कहां पर होता है असाम के अंदर होता है औडी-सी इसके अंदर होता है त्रिभंग इसके अंदर जो बॉडी होती है इसके इंदर तीन बैंड देने आवज सक में भरत नाटंट है तमिल मार्ट से कंड तहां ओतर प्रदेश और इसके अंदर इस घराना शिस्टम चलता है विशचु महरास दो है वो इसी से कोन से कर और कि अब इसके अंदर और यह जो घराना सिस्टम है यह क्या बीसिकली तो आफ घराना कैथे किसको यह training school है कथक बेसिकली तो एक ही डांस है थोड़ा लखनव घराना जो है इसके अंदर अलग स्टाइल से सिखाय जाता है जैपूर घराना जो है उसको अलग स्टाइल से सिखाय जाता है इसके अलावा ये पहले क्या था कि ये मुगल जो दर्बार है इसके अंदर होता था दिरे-दिर जैसे जैसे पावर खतम होती गई वैसे वैसे बाकी छत्रब के पास में आर्टिस जाते गए वैसे अब वर्तमान में लकनव और जैपुर दो घराने बचें बिर्जु महाराद इसी से समंदित है फिर आता है कुचीपुडी यह है आंध्र प्रदेश से ओडिसी नाम से पता चल रहा है ओडिशा कतकली केरला सतरिया आसाम यह यहां पर सत्र होते हैं वहाँ पर जो डांस किया जाता है भगवान विष्णु की फुजा से समंदित है यह इसके बाद में मनीपुरी यह मनीपुर से और मोहिनी अटम क्यरला से को एक वार लिस्ट याद गरो जो अब आपिस से देखो इन पोटो उसको यह कहां से भरतनाट्यम कथक कहां शें कथकली कुचीपुडी मनीपुरी मनीपुर से मोहिनी अटम ओडिसी, ओडिसा, सतरिया, आसाम, ये ये तो सब को पता हो नहीं चाहिए भारत के अंदर के आठ क्लासिकल डान्स है नहीं, एक एक डान्स और है, वो यहाँ पर मैं डालना भूल गया, एक डान्स होता है चाओ के अंदर मेन चलता है पुरली अचाओ यूँ, वो एक रंबीर कपूर और प्रियंका चोपडा की एक पिक्चर आये थी जिसका वो गाना है, फिर ले आया दिल परफी पिक्चर है इसके अंदर वो गाना है उसमें यहाद हो तो वो एक सिक्वेंस आता है जिसके अंदर वो मुखोटे लगा करके डान्स होता है वो जो dance दिखाया हुआ है वो चाओ dance है और इसको भी classical dance से इसके अंदर सामिल करने की मांग चल रही है कहीं कहीं पर इसे गिना जाता है पर officially अभी तक इसे माना नहीं गया है तो इसके अंदर होता क्या है मुखोटे लगा करके dance होता है यह चाओ dance किस एरिया के अंदर होता है तो जो बिहार बंगाल वाला यह जो इलाका है इस एरिया के अंदर चाओ डांस होता है जारखंड वाला जो इलाका इधर भी होता है के बाद में folk dances जो है अब classical dance और folk dance के अंदर अंतर क्या है classical dance देखो इस UKRAVNI — पड़ेंगे, क躥क एलि के अंदर ये ऐसा सञंगार करना पड़ेगा יृवल — अपा कलर किसु का होता है, काला कलर किसका होगा, सफेद किसका होगा, हरा किसका होगाय। इस सब के अंदर भरत नाटियंग, इन सब हुआ है यह सब प्रवर्ति भी और यह इसा प्रवर्ति कर नहीं पर फोक दान्स के अंदर नहीं प्रोक नांजे के अंदर कौन से फोक दान्स है और रटेश के अंदर विलासिनी नाटियम यह लिस्ट जो है वो आपको रोध सुबह गरम पानी के साथ में देखनी पड़ेगी अब अरणाचल प्रदेश बुईया चलो वांचो पासी कौंग की पोनूं पोपीर आसाम की हुँ सबसे इंपोर्टेंट बनता है बिचुवा नट पूजा महारास ताली गोपाल खेल बखो बखाइन पन्वारिया यह सब यहां से चतीस गड़का गौर मारिया पंती रौत नाच पंडवानी गंडमानी कपालिक यह सब यहां से गुजरात का मोस्ट फेमस गरबा और डांडिया राश के बाद में टिपनी जुरियम और भवई भवई डांस भी काफी फेमस है पिर आता है गोवा का तरंगा मेल पोली देखनी फुगडी सिग्मो फिर आजाओ हरियाना जुमर जिसको बोलते हैं जुमर गुमर गुमर राजस्तान का है इससे अपन कनेक्ट कर सकते हैं यह अपना पड़ोसी है तो कि रास्तान के अंदर करेंगे गुमर वहां जाके करा देंगे जुमर फिर फाग दफ घमाल लूर गुगगा और यह सब यहां पर माचल प्रदेश के अंदर जोरा जाली शरी धमन खापेली और महासू जमू कश्मीर के अंदर आता है रौफ एकात पंट जाज पुड डंडी नाच यह ऐसे हैं कि आगे जाकर के एक करता हूं जो भी डांस है मैं मेरा डिवाइस लेकर बैठता हूं कि इसका फोटो देखो फोटो से कई वार अपने को याद रह जाता है इसलिए मैं ज्यादा तर इमेजेज है वह अपनी स्लाइड के अंदर डालता हूं पिर आजव जारखंड में जारखंड में अलकप कर्मा मुंदा अगनी उमर जनानी जुमर मर्दाना जुमर पाईका फगवा पिर आजव करनाट का मोस्ट इंपोर्टेंट है इस वार का ये रट लेना इसको यक्सागाड क्योंकि ये काफी चर्चा में इसके रिवाइवल क के उपर सरकार काम कर रही है केंद्र और राज्य सरकार तो तो पूछेंगे पूछेंगे कहां से है करनाटक से के बाद आजाओ केरला पुटम फुलल और कई कोटाली महाराष्ट्र लावनी बहुत के अंदर रहता है नकाटा कोली ले जिम गपा ये सब इसके अंदर झाल बहुत के बाद रहता है नकाट कार लावनी बहुत के बहुत कानाटक से है करसे बहुत के अंदर में एकते तो तो ऑ्पार जिम गे जाजाबे सम्रेंगे जी बहुत अब आपर पुमर कर लो घंगोर कर लो जुलन कर लो लीला कर लो तुई सिनिंग कर लो घपाल कर लो नगे था जलो बहांगड़ा इद्धा सब को पता है रण्डफ नमा भांड यह सब यहां पर सके कूफ अट शिकमारी तिंगी चाम स्नौ लायन यह किये तो वहां पर दिखाते है न हमान कोई पिक्चर के अ Danny को गोमने गए हैं यह वो तुर यह लाए चाह लगा करके से i عن hé पुज जसे शर वाला मकवट लगा करके धिक्षा बोब हूँ है कि के भा सिध कर बदातू हे Democrat कि मैट के अंदर दिखाये वा है पर तमिल नाडू के अंदर कुमी, कोला, अटम और कवाडी, त्रिपुरा के अंदर खोजागिरी, उत्तर प्रदेश, नौटंकी, रासलिला, कजरी, जोरा, चपेली, उत्राखंड, गडवाली, कुमायोनी, कजरी, जोरा, रासलिला, ये दोनों आस पास पढ़ते हैं, इसके के लिए देखिए, काफी चीज़े कॉमन भी है, इनके अंदर, मैं अपनी स्लाइड्स यहीं पर ही खतम होती है, ये जो काफी सारी इन्फोमेशन ओवरलोड आज की क्लास के अंदर है, मैं आप सबसे, मैं जनरली इन चीज़ों से बचता हूँ, पर आज मैं कहना चाहता हू देखो, सबकी लाइफ के अंदर कुछ न कुछ प्रॉब्लम सलते रहते हैं, एक स्टोरी सुनाता हूँ, ये स्टोरी मेरे काफी करीब है, मैं कई वार इससे बढ़ता रहता हूँ, इसके अंदर क्या होता है, कि एक वार एक बहुत बड़ा पावर्फुल हाती था, मोटा त जी है, तब कुछ भी तोड़ के जा सकता है, क्या दिक्कत क्या है, एक दिन उसके मावत को पूछा गया, इसके अंदर दिक्कत क्या है, तो उस मावत जो केर टिकर होता है, आतिको उसको मावत बोला जाता है, उसने कहा कि भाई, ये जब छोटा था ना, तब ये ऐसे भाग आठा चाहता था उस समयपर मैंने इसके पहर के एक रसी बांद कर यहां पर बांद दिया था ऋपने कोशिषा कि इसे तुड़वाने की वह तोड़ नहीं पाया क्योंकि उस समय पर इतने यहां से निकलता है, वैसे ही अपने सब के माइड के अंदर यह barrier है, कि हम इसे कर नहीं पाएंगे, कर नहीं सकते हैं, यह हमसे ज़्यादा powerful है, ऐसा कुछ नहीं है, सब के दिमाग के अंदर वो रसी होती है, कभी न कभी उसको तोड़ना पड़ता है, अब आपका वक्त आ कर रहे हैं, नहीं करता है कोई, पूरा concentration आप यहां पर लगा रहे हैं, हमारी life का सबसे important time होता है, हमारी youth, और उसका सबसे ज़्यादा time हम इस preparation को देते हैं, के लिए आप सबसे अच्छा पुनीत कारे कर रहे हैं, यहां पर क्या आप तयारी कर रहे हैं, अपना काम था तया आप पूरे विश्व को जान लिया है, पूरे विश्व के अंदर क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, लगातार, हम यहां पर 7-8 दिनों से रोज discussion करते हैं, इसके लवा बाकी teachers भी आपके साथ में अलग-अलग subjects के उपर discussion करते हैं, आपके आस-पास के जो लोग है, उनसे आपका mental level अब काफी अलग हो चुका है, अब आपके आस-पास में कोई भी बात होती है, तो आप उसमें बता सकते हो, आप हिस्सा ले सकते हो, आपको किसी भी subject पे बोलने को कह देंगे, तो आप उसके उपर बोल सकते हो, इसलिए सबसे पहले तो pressure अटा दो दिमाग से कि क् देखा जाएगा, पहले भी तो कितने हजारों लोगों ने दिये हैं, वो भी तो select हुए है, वो भी आपकी तरह थे, आगे भी हजारों लोग देंगे, यह दुनिया ऐसे ही चलती है थी, ऐसे ही चलती रहेगी, लिए mentally barrier कभी नहीं रखना है कि मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, अपने आथ में पढ़ना है, गीता के अंदर भी कहावा है, सब को पता है आज कल तो, कर्म करिए फल के चिंता मत करिए, अपने आथ के अंदर पढ़ना था, अपन पढ़ें, लास्ट मॉमेंट तक पढ़ेंगे, खोडेंगे कुछ भी नहीं, कि बाद में जो भ अधर गोमने गए हो कभी, में गोडे को क्या करते हैं बो, फकड़के तो रखते हैं, उसके पास में ऐसे लगा देते हैं, चमडे से, जिससे वो इधर उधर नहीं देखे, उसको सामने का रस्ता देखना है, अपना गोल देखना ये, बागी सब जीजे बेमानी है, सब तोरी बनानी है आगे जाकर के यह पस्चाता आप नहीं रखना है कभी त्यार उस समय पर मैं वह कर लेता जो करना है वह आज ही कर लेना है वोल्डन चांस है आप सबके पास में वेकेंसीज है और सबसे बड़ी बात आपने मेहनत किये अपनी प्रिप्रेशन जो आज तक है उस पर ट्रस्ट रखिए तो भी बड़ा है उसे बार-बार रिविजन करिए मौक वेस्टन लगाते जाएए पूरी टीम आप सब के साथ में कोई भी प्रॉब्लम होती है खाली प्रिप्रेशन रिलेटेड नहीं कई वार एक्जाम प्रेशर हो ब्लॉकेट फील रहा है बात करना चाहते हैं आप करिए मुझसे बात मैं आपके लिए हमेशा रेडि हूं हमारी पूरी टीम हम सब चाहते हैं कि आप सब का सेलेक्शन हो तो यहां से इसलिए आपका और हमारा यहां पर अलाइंस है मिलते हैं नेक्स्ट क्लासेस के अंदर मै मैं चाहता हूं कि आप सब का यहां पर सेलेक्शन हो इतने भी पढ़ने आते हो हम चाहते हैं नया बैच हो कोई भी हमारे को पुरानी शकल यहां दिखने ही नहीं चाहिए नहीं शकले हमारे को तो यहां पर चाहिए ठीक है ओल्ड़ वेरी बेस्ट